तो स्वागत करता हूँ आपका इस चैनल Technical Blog में। आज मैं bsf je की जो वैकेंसी आई है उसमें जो जीएस का पोर्शन है वो मैं एमसीक्यू करवाने की कोशिश करूँगा या मैं बहुत सारे टेस्ट को लगवाऊँगा। यहाँ पर 25 क्वेश्चन मैंने मेंशन किए हुए हैं जैसा कि सिलेबस में जो दिया हुआ है, और इसी तरीके से इसी वे में सेम लेवल के क्वेश्चन मैं कराऊंगा जो कि पहले पूछे गए थे एग्जाम में किसी न किसी। इसमें मैंने कुछ नए क्वेश्चन भी शामिल किए हैं करंट अफेयर वगैरह के। तो यहाँ पर आप चेक करिएगा कि आखिर आपके स्कोर कितने बन रहे हैं, 25 में से 25 आउट ऑफ कितने बन रहे हैं, क्योंकि जीएस का पोर्शन कहीं ना कहीं बहुत मजबूत हो जाता है। आप देखेंगे किसी भी एग्जाम को लेकर, चाहे एसएससी का कोई एग्जाम हो या चाहे बीएसएफ या सीआरपीएफ, एसएससी जीडी, यूपी पुलिस, किसी भी ये ऑल एग्जाम के लिए है। और यहाँ पर ये इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन जो शामिल किए गए हैं वो किसी न किसी एग्जाम में मतलब पूछे गए क्वेश्चन है। तो यहाँ पर ये 25 क्वेश्चन है BSF junior engineer, civil, electrical और जितनी भी ब्रांचें हैं, आर्किटेक्चर आपका हो गया, तो यहाँ पर उन सभी के लिए यहाँ पर ये क्लासेस चलाई जा रही हैं। अगर आपको ये पसंद आती हैं तो लाइक करिएगा और comment जरूर करके बताइएगा अपना रिस्पांस कैसा है। तो हम इस चीज़ को कंटिन्यू, इस सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो हमारा पहला क्वेश्चन है, न्यू इंडिया व कॉमनवेल्थ नामक समाचार पत्र किसके द्वारा शुरू किए गए। अगर आपको किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप comment जरूर कर दीजिएगा। वैसे यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी है, एनी बेसेंट। तो एनी बेसेंट कॉमनवेल्थ इंडिया नामक समाचार पत्र के मतलब इनके द्वारा शुरू किया गया था। और यहाँ पर इसके बारे में कुछ जानकारी है कि एनी बेसेंट ने जनवरी 1914 में कॉमनवेल्थ नामक समाचार पत्र की स्थापना जून 2014 में उन्होंने न्यू इंडिया समाचार पत्र से शुरू किया था। ये इसके बारे में थोड़ा सा फैक्ट है जो कि पूछा जा सकता है। सेकंड क्वेश्चन हमारा है, पूछा गया है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किन लोगों ने होम होम रूल, यहाँ पर होम रूल मूवमेंट की स्थापना की। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, बाल गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट, मोहम्मद अली जिन्ना, महात्मा गांधी। तो इन चारों में से एक और दो सही है कि एक दो तीन सही है कि चारों सही है। तो यहाँ पर आपको एक comment करके ऑप्शन का आंसर देना है। तो यहाँ पर जो इसका आंसर सही होगा, एक और दो सही होगा, बाल गंगाधर तिलक होगा, उसके बाद एनी बेसेंट, इन दोनों ने मिलकर होम रूल लीग की स्थापना की थी। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे भारत में होम रूल मतलब आंदोलन वर्ष 1916-18 के बीच अस्तित्व में रहा है, आयरलैंड के होम रूल मूवमेंट से प्रेरित थी। तो एनी बेसेंट आपको पता होना चाहिए कि एनी बेसेंट कहाँ के रहने वाली थी, तो एनी बेसेंट आयरलैंड की रहने वाली थी। और यहाँ पर अनुक्रियाशील नेताओं के संबंध में इनमें से किससे था, तो यहाँ पर गांधीवाद से, नो चेंजर्स से, मुस्लिम लीग से कि स्वराजलिस्ट से। तो यहाँ पर जो इसका सही ऑप्शन होगा वो स्वराजिस्ट थे, यानी जो स्वराज पार्टी के थे वो इनका संबंध अनुक्रियाशील नेताओं में से था। यहाँ पर देखेंगे स्वराज पार्टी की स्थापना जनवरी 1923 में की गई थी। चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू इस पार्टी के मुख्य नेता थे। यहाँ पर इसके बारे में थोड़ा सा फैक्ट ये ध्यान रखिएगा, स्वराज पार्टी की स्थापना 1923 में और मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने की थी। ये एग्जाम में अक्सर तर ये पूछ लिया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है, पूछा है जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है। मैंने यहाँ पर लगभग सभी टॉपिक को कंप्लीट मतलब शामिल किया हुआ है, जितने भी टॉपिक हैं आपका इतिहास, भूगोल, करंट अफेयर, साइंस, सब कुछ यहाँ पर मैंने शामिल किया हुआ है। जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पर आप देखेंगे 22 मार्च, 22 अप्रैल, 22 मई। तो यहाँ आप देखेंगे जैव विविधता दिवस जो मनाया जाता है, यहाँ पर ये जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है, सभी को पता है। और 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है और यहाँ पर 22 मई को आपका जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच हमारा है, अरब सागर की राजधानी किसे कहा जाता है? अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है एक लाइक शेयर जरूर करिएगा। और यहाँ पर ये इसका जो आंसर होगा ये कोच्चि बंदरगाह होगा। अरब सागर की राजधानी किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर कोच्चि बंदरगाह को कहा जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप नेक्स्ट क्वेश्चन है छठवां, निम्नलिखित में से किस दर्रे को भारत, चीन और म्यांमार के त्रिकोणीय संगम कहा जाता है? तो यहाँ पर जो दिफू दर्रा है, जो दिफू दर्रा है ये जो हिमाचल अरुणाचल सॉरी अरुणाचल प्रदेश में जो पड़ता है, इसे कहा जाता है दर्रे, मतलब भारत, चीन और म्यांमार की त्रिकोणीय सीमा इसे कहा जाता है। वैसे भी आप देखेंगे अरुणाचल प्रदेश इन तीनों सीमाओं के बीच में स्थित है। उसके बाद नाथुला दर्रा सिक्किम में है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में से किस स्टील प्लांट को भारत का पहला स्वदेशी स्टील प्लांट कहा जाता है? तो यहाँ पर बोकारो स्टील प्लांट जो झारखंड में है, इसे भारत का स्वदेशी स्टील प्लांट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, पूछा है, ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, समवर्षा रेखा क्या है? ऐसी स्थान जहाँ समान वर्षा होती है, ऐसे स्थान जहाँ समान ताप होता है, ऐसी रेखा जहाँ पर समुद्री लेवल बराबर नहीं होता, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर ऐसी रेखा जहाँ पर समान वर्षा होती है उसे समवर्षा, नाम से ही पता चल रहा है समवर्षा, तो यानी जहाँ पर समान वर्षा होती है उसे समवर्षा रेखा कहा जाता है। उसके बाद विश्व परमाणु एजेंसी के अध्यक्ष कौन है? क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा पूछा गया है, परमाणु ऊर्जा एजेंसी के अध्यक्ष, तो यहाँ पर यूकियो अमानो जो है, ऑप्शन नंबर इसका ए सही होगा, ये इसके अध्यक्ष हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है उरुग्वे सम्मेलन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में, एसएससी के एग्जाम में पूछा गया है और आपके मतलब जीडी वगैरह के एग्जाम में कई बार ये पूछा जा चुका है। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड होगा और इसका मुख्यालय सभी को पता है वाशिंगटन डीसी में है। और वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों को जुड़वा बहने कहा जाता है, इन दोनों का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में स्थित है। ग्यारह क्वेश्चन हमारा कहता है कि शून्य केल्विन ताप पर शुद्ध अर्धचालक पदार्थ होगा, तो यहाँ पर ये कुचालक की तरह ये बिहेवियर इसका होगा। ये साइंस का क्वेश्चन है, फिजिक्स का आपका। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बारह नंबर की वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? तो ये सभी को पता है कि ये पृष्ठ तनाव के कारण होता है, सरफेस टेंशन के कारण होता है। विस्कोसिटी सभी को जानता है कि जो मतलब दो लिक्विड के बीच में और मतलब दो लिक्विड के बीच में जो बल लगता है उसे श्यानता कहते हैं। उसके बाद ये जो इसका सही ऑप्शन होगा वो इसका पृष्ठीय तनाव इसका सही आंसर होगा। उसके बाद अब परमाणु घड़ी निम्नलिखित में से किसके संक्रमण पर आधारित होती है? तो ये सभी को पता है सीजीएस पद्धति पर ये आधारित होती है परमाणु घड़ी जो हमारी होती है। अगला क्वेश्चन है, पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है? तो स्वतंत्र अवस्था में यहाँ पर इन ऑप्शंस में देखेंगे तो यहाँ पर सोना पाया जा सोना पाया जाता है। और यहाँ पर मैं आपको और बता दूँ, अधातु पूछे तो ब्रोमीन और उसके बाद धातु पूछे तो स्वतंत्र अवस्था में आपका पारा इसका सही आंसर होगा, एच जी पारा।
उसके बाद सीसा का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क है, तो यहाँ पर सीसा का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क आपका गैलेना होगा, इसका सही ऑप्शन होगा पंद्रह नंबर क्वेश्चन का। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है सोलह नंबर है, किसी बिजली की स्त्री को गर्म करने के लिए किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर नाइ, नाइक्रोम का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, ग्लाइकोजन शरीर के किस भाग में पाया जाता है? तो ग्लाइकोजन हमारे शरीर के लीवर के अंदर यानी यकृत के अंदर हमारे क्या पाया जाता है? ग्लाइकोजन पाया जाता है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप कमेंट जरूर करते रहिएगा। यहाँ देखेंगे पौधों का कौन सा भाग फूल बनाने का उद्दीपन ग्रहण करता है? तो तना होगा, शाखा होगा, पर्ण होगा, कि जड़ होगा। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो यहाँ पर आपका पर्ण सही आंसर होगा, यानी पौधों का कौन सा भाग फूल बनाने के लिए उद्दीपन ग्रहण करता है, तो ये आपका पर्ण इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है रुधिर परिसंचरण तंत्र का, ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में एसएससी की पूछा गया है, तो इसका सही ऑप्शन सभी को पता है, मुझे लगता है सभी जानते होंगे, विलियम हार्वे इसका सही ऑप्शन सही होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे भारत सरकार की किस निकाय के परामर्श के बाद न्यूनतम यानी एमएसपी की घोषणा करता है, तो यहाँ आप देखेंगे वित्त मंत्रालय, श्रम और रोजगार मंत्रालय, खाद्य और सार्वजनिक वितरण विभाग। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कृषि लागत और मूल्य आयोग, क्योंकि यहाँ पर श्रम और इस, इसमें खाद्य और सार्वजनिक में आप कंफ्यूज हो सकते हैं इन दोनों में से, कृषि लागत और यहाँ पर खाद्य और सार्वजनिक में, तो इसका सही ऑप्शन कृषि लागत और आयोग मूल्य यहाँ पर इसका सही आंसर होने वाला है। उसके बाद यहाँ पर पूछा है राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन एन एस एस ओ द्वारा सर्वे किया जाता है, सामाजिक आर्थिक सर्वेक्षण, उद्योगों का वार्षिक सर्वेक्षण, कृषि सर्वेक्षण। तो यहाँ पर इन तीनों का सर्वेक्षण एक दो तीन यानी तीनों ऑप्शन इसके सही होंगे, इसका ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे कुछ करंट के क्वेश्चन मैंने डाले हुए हैं जो अभी हाल फिलहाल में मतलब घटी घटनाओं के हैं। तो निम्न में से किस राज्य की पुलिस के साथ भारतीय सेना ने सुरक्षा कवच टू अभ्यास आयोजित किया है? तो इसका ऑप्शन सही होगा महाराष्ट्र पुलिस। महाराष्ट्र पुलिस ने सुरक्षा कवच भारतीय सेना के साथ मतलब किया है। अगला क्वेश्चन हमारा है, पूछा गया है विश्व मौसम विज्ञान दिवस हर वर्ष किस मतलब किस तिथि को मनाया जाता है? इसका जो सही आंसर होगा वो 23 मार्च आपका सही आंसर होगा। विश्व मौसम विज्ञान दिवस यहाँ पर हर वर्ष 23 मार्च को मनाया जाता है। उसके बाद 24 नंबर पूछा है, हाल ही में वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित शहर भारत, पाकिस्तान, उसके बाद इसके ऑप्शन थोड़ा सा नीचे हैं बांग्लादेश, नाइजीरिया। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कभी कुछ दिनों पहले एक रिपोर्ट आई है, इसमें बांग्लादेश सबसे प्रदूषित शहर रहा है। उसके बाद भारत की राजधानी की बात करें तो सबसे प्रदूषित राजधानी दिल्ली रही है भारत की। उसके बाद सबसे प्रदूषित शहर राजस्थान का एक शहर रहा है, अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके इसका जवाब जरूर दीजिएगा कौन सा शहर रहा है राजस्थान का। उसके बाद यहाँ देखा गया है, पूछा गया है क्वेश्चन 25 नंबर जो हमारा अंतिम क्वेश्चन है, हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक एक्सपोर्ट स्पोर्ट परपेंडेक्स इंडेक्स में 2021 में भारत निम्न में से मतलब कौन सा राज्य ऊपर रहा है? तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर गुजरात इसका सही आंसर होगा। यहाँ पर आपको मैं लगभग 25 क्वेश्चन कराया हूँ, इसमें से आपके कितने सही बैठ रहे हैं, यानी आपने कितने क्वेश्चन के सही जवाब दिए हैं, हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो मुझे comment कर दीजिएगा, मैं वहाँ पर अगले वीडियोज़ में दोनों पीडीएफ टेलीग्राम पर अपने डाल दूँगा, उसका लिंक मैं नीचे उसमें डाल दूंगा। और यहाँ पर आपको ये ज़रूर बताना है, आप अपना रिव्यू ज़रूर दीजिएगा कि यहाँ पर इस सीरीज़ को मैं कंटिन्यू करूँ या ना करूँ, क्योंकि आपके रिस्पांस से ही ये सारी चीज़ें पॉसिबल है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जितने भी क्वेश्चन मैं कराऊंगा वो एग्जाम ओरिएंटेड होने वाले हैं, यानी ऐसे ही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और जो एग्जाम हो रहे हैं आप उनसे मतलब ये क्वेश्चन जो मैंने कराया है इसमें से आप मैच भी कर सकते हैं कि लगभग सेम लगभग लेवल यही है जो एग्जाम का अभी समय पूछा जा रहा है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा एक लाइक ज़रूर जरूर करिएगा। Okay, thank you.